Hello all and welcome to recognition IES हम लोग देख रहे हैं हमारी जोग्राफी की classes फटापट देखते हैं इस जोग्राफी में आज हम लोग soil के बारे में तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे soil होती क्या है कैसे develop होती है कौन से वो तरीके हैं जिसके कारण से soil impact हो रही होती है और फिर हम लोग देखेंगे different type of soil, classification of soil और देखेंगे की कौन सी soil कहां पर हमें मिलती है इन सारे चीजों के बाद हम लोग देखेंगे soil की degradation कैसे होती है और इस soil के degradation को हम लोग कैसे बचा सकते हैं कौन कौन सी soil conservation technique है तो काफी कुछ हमें देखना है तो let us start, let us complete and let us crack but before that these are our contact details and these are our available courses on YouTube these are film से special, main से special as well as test series based on the description soil के बारे में अगर बात करें तो देखें soil जो है basically वो mixture होती है organic matter की साथ में minerals, gases और भी बहुत सारे चीजें हो जा रही होती है अब soil के बारे में अगर बात करें basically ये इसका जो main source होता है वो main source निकल के आता है कहली ये कि जो rock particles है अब ये rock particles basically erode हो रहे होते हैं और इस erosion के बाद जितने भी हमारे पास external sources हैं चाहे वो river हो, चाहे window, चाहे कुछ भी हो उसके माध्यम से ये plain area में आ जाता है और ये plain area में basically develop होने के बाद ultimately soil का रूप ले ले रहा होता है तो इस कारण से यहाँ पर organic matter भी develop हो जाते हैं जब ये develop हो रहा होता है तो बहुत सारे bacteria's, बहुत सारे organisms यहाँ पर आ करके दब जाते हैं जितके कारण से organic matter यहाँ पर मिलता है gases भी develop हो जाएंगे, liquid और organisms तो पाए ही जाएंगे minerals आ जाएंगे क्योंकि ये erosion के कारण से आया है और हमें rock पता है कि mineral का ही basically ये composition होती है mineral की ही यहाँ पर प्रचूरता होती है ये जो rock होते हैं basically वो तूट रहे होते हैं और इस तरीके से हमें physical, chemical और biological process के बाद soil की component मिल रहे होते हैं और इस तरीके से यहाँ पर development हो जा रही होती है अगर main component of soil के बारे में बात करें तो हमारे पास कई सारी चीज़े हो जाती है जैसे सबसे पहले होती है mineral material mineral material का मतलब जो भी parent rock है या कह लिजे जो भी parent material है जहां से तूटने के बाद चीज़े निकल के आ रही होंगी वो basically mineral material कहलाता है तो it includes all the mineral inherited from the parent material as well as those formed by recombination from substance in soil solution तो basically ये material किसी ना किसी format में convert होगा convert क्यों होगा क्योंकि सीधी सी बात है या तो ये river के influence में आएगा या wind के influence में आएगा glacier के influence में आएगा groundwater के influence में आएगा किसी भी तरीके से अलग-अलग external agent के influence में आएगा और ultimately इसका जो भी जो भी इसका structure होगा जो भी इसका root होगा वो बदल जाएगा और basically convert होने के बाद ये अलग-अलग format में change हो जा रही होगी दूसरा material या कह लिजए दूसरा जो component होती है वो होती है organic matter that is derived from decaying plant material क्योंकि सीधी सी बात है जैसे ही ये soil की माल लेते हैं यहां पर माल लेते हैं कि कोई न कोई vegetation आ गई है लेकिन ये vegetation soil के दूसरे layer के development के कारण दब जाएगी और इस तरीके से जो plant material है वो decay कर जाएगा and ultimately decomposed by the action of material in मतलब animal and microorganisms living in the soil तो इस तरीके से यहां पर चीज़ें हमें देखने को मिल जा रही होंगी इसके पाद हमारी air और water भी होती है क्योंकि यहां पर air और water यह काफी ज़्यादा important source बन जाते हैं for the bacterial action अब देखें bacteria को चाहिए होता है oxygen यानि की जरूरत होती है किसकी air की जिसको air की जरूरत या oxygen की जरूरत होती है इसको हम लोग बोलते है aerobic और जिसको oxygen की जरूरत नहीं होती है वो non aerobic बन जा रहे होते हैं clear हो गया आगे अगर बात करें तो हमारे पास कुछ soil forming processes हो जाती है soil forming process के बारे में अगर बात करें तो काफी ज़्यादा होती है फर्स्ट लेवल से या कह लिजे फर्स्ट स्टेप है जहां से surface पर यह आना शुरू होता है तो basically यह बोल सकते हैं कि rock material यहां पर erode हुआ है और erode होने के बाद यह translocate होगा तो translocate जब होगा तब होगा फिलहाल rock material erode हुआ है this is the process of addition and this obvious one includes solar energy water controlled by climate organic material derived principally from the vegetation तो यहां से चीजे निकल के आती है दूसरी जो step होती है उसको बोलते हैं losses losses का मतलब यह है कि these occur from both from the surface and from the deep sub-soil material suspended or dissolved in the water or main form of losses are leaching अब जैसे यहां पर माल लेते हैं कि soil की first layer आ गई है first layer आने के बाद लगातार यह water के influence में आ रहा है मतलब water लगातार इसके उपर में पानी लगातार इसके उपर में बहती रह रही है इस बहते रहने के कारण soil में जैसे soil भी तो क्या है इस तरीके का particle है अब इस particle में अगर यह माल लेते हैं बड़े बड़े अगर particle लंगो तो water इसके अंदर में lock करके नीचे की ओर में गिरता चला जाएगा लेकिन अगर यह particle छोटे छोटे होंगे तो इसके अंदर में जो pores हैं जो गड़े हैं जो सुराख हैं वो भी कम रहेंगे और पानी की leaching मतलब की पानी नीचे जाने की जो संभावना होगी वो उतनी ही जादा कम रहेगी तो यह second layer आ जाती है जहां पर water और air यह दोनों भी इसको impact कर रहे होते हैं तीसरी आती है ट्रांस लोकेशन मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने की tendency तो this is basically physical movement of material within the soil material solid हो सकते हैं liquid हो सकते हैं cases format में हो सकते हैं यहां पर कई सारे material mineral के format में होते हैं जैसे organic material हो गया या iron या aluminum या hydroxide होते हैं basically जो surface या sub surface पे available होते हैं यह because of the capillary action capillary का मतलब क्या होता है हम लोग देखें गे capillary action या फिलहाल के लिए आप समझ लीजे capillary के जगा पर leaching आप समझ लीजे leaching का मतलब क्या है यही जो पानी नीचे के और में चला जा रहा है इसको हम लोग technical term में leaching बोलते हैं clear हो गया क्या चीज़ है तो these are very cold climate में इस तरीके के translocation मतलब की जो भी यहाँ पर compounds है या जो भी mineral यहाँ पर है वो leach करके नीचे चले आते हैं धर्ती में चले जा रहे होते हैं next level होती है translocation के बाद अब transformation यहाँ पर क्या हुआ this involves the change of soil constituent without any physical displacement यहाँ पर कई सारी चीज़े होती हैं transform कर रही होती है जैसे chemical और physical process जिसके कारण से यहाँ पर हमें material में change देखने को मिल रही होती है और last में आ जाती है fifth process इसको बोलते हैं हम लो organism organism में होता क्या है कि जो plant है या animal है या जो कुछ भी कह लिजे कि surface पे मिल जाएगा जाए वो bacteria ही क्यों ना हो वो ultimately दब करके decomposition के कारण से nutrient cycle में मिलने के कारण से organism produce कर रहा होता है तो these are organism both plant and animal play an important role in the development and composition of soil organism and organic matter a decomposition weathering and nutrient cycling तो इस तरीके से basically soil form करने के ये 5 process होते हैं जो अलग-अलग तरीके से हम लोगों ने चीजे देख लिया अब हम लोग आगे बढ़े हैं तो देखते हैं कि आखिर में वो कौन से ऐसे factor हैं जो soil की form कर रहे होते हैं soil को बना रहे होते हैं soil को बनाने के लिए हमारे पास सबसे important चीज़ आती है parent material मतलब की जो rock material है जहां से चीजे basically टूटना शुरू होंगी erode होना शुरू होंगी और यहीं से सारा का सारा material कह लिजे जो raw material है वो निकल करके सामने आएगा तो in most of the cases parent material determine the coloration, mineral composition and texture of the soil texture का मतलब क्या चीज़ होता है texture का मतलब होता है जो भी जिसमा लेते हैं कि यह हमारा hexagon है ठीक है तो जब भी आप इसको surface को touch करेंगे तो अगर मा लेते हैं इस तरीके से यह नुकिली नुकिली चीज़ बनी होगी इसको बोलेंगे हम लोग texture कैसा है ठीक है तो texture का मतलब होती है कि किस तरीके से surface दिख रहा है next जो होती होती है climate climate का मतलब यह होता है कि temperature और rainfall इस तरीके की जो material या इस तरीके का जो भी तूटा हुआ particle निकल करके सामने आया है वो लगतार इनके influence में आता रहता है तो temperature और rainfall के कारण से इस material में कई सारे changes आना शुरू हो जाते है जैसे thawing आने शुरू हो जाती है thawing का मतलब यह हो गया कि thund का season या फिर temperature बहुत low हो जाए तो इसमें thawing होना शुरू हो जाती है इसके लावा rainfall के कारण से material और ज़्यादा break करना शुरू कर देता है because of already discussed our chemical composition of the water तो इस कारण से भी material में change आते रहते हैं लास्ट में होती है next topography topography काफी यादा important होती है किसी भी area के soil form करने के लिए ये factor काफी important होता है क्योंकि जो relief होती है वो काफी हद तक soil erosion को impact कर रही होती है जैसे अगर बात करें चंबल की चंबल में क्या होती है हमें पता है कि चंबल में badland topography काफी यादा है badland का मतलब यहाँ पर गली erosion होती है basically तो गली erosion का मतलब ये हो जाता है कि यहाँ का area clay type का है या फिर कह लिजे sandy type का है और इसके कारण से यहाँ पर जब भी water की अगर कोई भी एक flow होती है water की धारा को अगर बहाया जाता है तो उससे यह इलाका कटा फटा देखने को मिल रहा होता इस कारण से यहाँ पर ravines बन रही होती है इस higher reaches of Himalaya where there is minimal or no forest cover etc. these are the most important topographic features which impact the soil formation the area of low relief for gentle slope generally experience decomposition and have deep soil तो इस तरीके की जो चीज़े होती है हमें सामने देखने को मिल जा रही होती है topography actually इसलिए होती है important क्योंकि जैसे अभी हम लोग जब soil बात करेंगे तो soil में different horizons होते है different horizons होने का मतलब यह हो गया यहाँ पर इस तरीके की horizon होती है जैसे उपर की layer O बोली आती है फिर A होती है फिर B होती है फिर C होती है फिर rock strata D हो जा रहा होता है यह जो layer है या फिर कह लिज़े यह जो strata है यह इस तरीके का जो horizon बनी हुई है यह development में इस के development में इस topography का काफी ज़्यादा योगदान रहता है और इस कारण से topography काफी important हो जा रही होती है clear हो गया आगे अगर बात करें तो यह हो गई हमारी soil horizon जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे है तो यह जो top में आप देख सकते हैं यहाँ पर greenery हो रखी है और यहाँ पर basically जितना भी खर पतवार जितना भी आप कह लिजे कि surface पे जो भी vegetation उगार रहे होते हैं वो होती है इसको बोलते हैं हम लोग a layer या a horizon जहां पर basically humus होता है और जो भी organic component होते हैं वो हो जाता है तो इसको हम लोग बोलते हैं o horizon यहाँ पर surface litter आप देख सकते हैं मतलब कि जो पत्ती जो भी leaves हैं वो basically गिर करके हैं आपर litters मना रही होते हैं यह partially decomposed organic matter clear हो गया इस o composition के बाद next block आती है या next horizon आती है जिसको हम लोग बोलते हैं a जो होती हो top soil होती है basically इस top soil में humus होता है living creatures यानि organisms होते हैं और साथ में कुछ minerals भी पाए जा रहे होते हैं तो यह surface भी काफी important होता है इस surface के बाद next surface हाती है जिसको हम लोग बोलते हैं B horizon B horizon में क्या होती है कि यहाँ पर basically minerals ज़्यादा पाए जाते हैं organisms वगरे नहीं होते हैं तो यहाँ पर basically iron हो गया aluminium हो गया humid हो गया compounds accumulated and clay leached down from the E horizon अब यह leaching क्या चीज़ अब यह हम लोग बात करते हैं फिलाहल आप यह समझे कि यहाँ पर basically mineral components वगरे ज़्यादा पाए जा रहे होते हैं B sub soil से तीसरी layer आती है तीसरी horizon होती है जोसको हम लोग बोलते है sea horizon sea horizon basically weathered material या फिर कह लिज़े rock का area होता है जहाँ पर बड़े-बड़े boulders या फिर quartz particle आ रहे होते हैं तो these are the weathered parent material partially breakdown of inorganic component तो इस तरीके से यहाँ पर surface आ जा रही होती है last में हमारी last bedrock आ जा रही होती है और simple यह कुछ नहीं है bedrock है rock का मतलब यह rock particle है जो की ultimately parent of material मतलब की soil forming processes दे रहा होगा अब एक term यहाँ पर लिखा हुआ illuviated horizon illuviated का मतलब यह होता है माल लेते हैं कि उपर से rainfall होई इस rainfall होने के कारण से उपर में जो भी mineral composition है अब mineral कौन कौन से हो सकते है mineral हो सकते है calcium carbonate हो सकता है calcium sulfate हो सकता है या फिर aluminium के carbonate हो सकते है aluminium के sulfate हो सकते हैं हो सकते हैंगी नहीं हो सकते हैं सारा हो सकता है तो उपर में जब H2O आएगा तो H2O के कारण से यहाँ पर calcium hydroxide बन जाता है calcium sulfate के कारण से calcium hydroxide यहाँ पर भी बन जाता है और साथ में H2CO3 carbonic acid बन जाती है यहाँ पर H2SO4 sulfate मतलब sulfuric acid बन जाती है similarly यहाँ पर भी aluminium के कारण से aluminium hydroxide जिसको की हम लोग cesque oxide भी बोलते हैं यह basically cesque oxide होता है this is cesque oxide ठीक है question पूछा गया है इस पर based इसलिए ध्यान में रखिएगा देखिए बहुत सारी हम लोग detail में discussion करना है soil horizon के बारे में वो इसलिए करना है क्योंकि this is the most complex topic of geography after climate climate के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा complex topic है बहुत ज़्यादा tough कह सकते हैं आप इसको क्योंकि information बहुत ज़्यादा discrete format में फैली हुई है इसलिए ध्यान से ज़रा सुनिएगा एक एक term हम लोग discuss करेंगे बहुत सारे यहाँ पर concept के बारे में हम लोग देखेंगे क्या कुछ है यहाँ पर देखें वापस से आते हैं अपने इस horizon पर तो यहाँ पर water के कारणा से यहाँ पर जितने भी हमारे surface पर minerals होते हैं वो धीरे धीरे leach करना शुरू हो जाते हैं क्योंकि अगर माल लेते हैं कि यह rainfall बहुत ज़्यादा तीजी से हो गई तो होगा क्या जो भी minerals है basically वो बह जाएंगे कहां बह जाएंगे नीचे चले जाएंगे सीधी सी बात है तो नीचे अगर जाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं E horizon या इसी को बोलते हैं हम लोग illuviated horizon जहाँ पर mineral एक जगा पर इकठा होना शुरू हो गया है तो इस layer में basically इस layer में horizons इकठा होना शुरू हो जा रहे होते हैं अब देखिए यहाँ पर अगर माल लेते हैं सेस्क्यू आकसाइड माल लेते हैं कि यह जो hydroxide है जो की precipitate होता है white color का होता है अगर माली जे वो इकठा होना शुरू हो गया तो इकठा हो जाएगा तो सीधी सी बात है अब जो water की जो भी माली जे penetration नीचे जानी चाहिए हो जाएगी क्या नहीं जाएगी पानी यहीं पर रुकना शुरू हो जाएगा और यहीं पर यह basically इसको एक rock strata की तरीके से मानना शुरू कर देगा क्यों मानना शुरू कर देगा क्योंकि precipitation हो गई है यहाँ पर पूरा का पूरा एक तरीके से traffic लग गया है अब इसके कारण से पानी नीचे नहीं जा पाता है जब नीचे नहीं जाएगा तो यह पूरी की पूरी स्वाइल कैसी हो गई alkaline स्वाइल हो जा रही होती है क्यों होई है क्योंकि rainfall या फिर कह लिजिए कि irrigation बहुत ज़्यादा कर दिया गया है high irrigation कर दिया गया है यह problem सामने देखने को मिली है हमें पंजाब में पंजाब के इरियाज में हमें same problem देखने को मिली है जहाँ पर irrigation बहुत ज़्यादा करा दिया गया जिसके कारण से जो भी minerals थे वो basically leech करके नीचे चले गया illuviated layer में चले गया this is e-l-e ठीक है e-l-u याद रखियेगा क्योंकि अभी हम लोग इको टर्म के बारे मात करेंगे illuviation उसको भी बोलते हैं बस यह कि टर्म में थोड़ा सा अंतर spelling में है तो यहाँ से पंजाब में illuviate करके नीचे चलेगा और ultimately जो soil है जो पहले एक अच्छी खासी fertile soil थी वो अब alkaline soil में या फिर infertile soil में तबदील हो जा रही होती है तो आप आप लोगों को यहाँ पर तक यहाँ तक की चीज clear हो गई होगी अगर माल लेते हैं कि बारिश और तेज होई तो और तेज के कारण से अब mineral सीधे पहुँच जाएगा कहां अपने rock strata वाले portion पे क्यों क्योंकि पानी leech कर जाएगा पूरा नीचे इस तरीके की जो leeching होती है जहाँ पर surface की जो minerals है वो basically एकदम down area में या फिर कैली जे एकदम rock strata में चले आते हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्या चीज इस तरीके के eluviation को बोलते हैं हम लोग eluviation तो this is basically I double L और जब यह छोटे level पे होता है तो उसको हम लोग बोलते है E L U V A I T I O N eluviation तो दोनों में आपको एक difference clear हो गया होगा basically क्या चीज हम लोग बात कर रहे हैं इसके बारे में अगर देखें तो horizon A is basically topmost zone where organic material got incorporated with the mineral, metal, nutrient and water which is necessary for the growth of the plant तो यह हो जाती है हमारी A जो top soil होती है फिर हम लोग B के बारे में अगर बात करें तो यह basically transition zone होती है A और C का जहां पर basically minerals यहां पर रुके होते हैं तो these contain material derived from below as well as from the above and some organic matter in it through the mineral metal is noticeable weathered तीक है last में आती है हमारी C parent material और यह basically होती है जो loose parent material होती है जहां पर basically soil forming process हो रही होती है और यह ultimately जो होती है अलग-अलग format में तूट करके यह आगे के जो horizon B और horizon A है उसको develop कर रहे होते हैं तो horizon तक clear हो गई क्या चीज़े हैं तो यह basically वो फिर से एक बार photo दे दिया गया है इसको आप लोग देख लीजिए no down कर लीजिए आगे बढ़ें अगर तो हम लोग जरा देखना शुरू करते हैं आप soil classification के बारे में इस soil classification से पहले जरा एक छोटी सी चीज़ और देख लीजिए यहाँ पर जो हम लोग classification कर रहे हैं वो US based classification कर रहे हैं US में यही classification किया गया है इसके बाद हम लोग Indian classification देखेंगे कि कौनसी classification है US में basically soil को दो पार्ट में डिवाइट किया गया है एक डिवाइट किया गया है पीडो कल्स के रूप में और दूसरी की गई है पीडालफर के रूप में तो जो पीडो कल्स होती है महाँ पर calcium rich होती है और जो पीडालफर होती है यह aluminium rich soil हो रही होती है clear हो गया है क्या चीज़ है तो पीडो कल्स आर subdivision of the zonal soil order zonal soil का मतलब वही है horizon जो हम लोग ने बात किया तो these are the subdivision of soil order in it is a class of soil which form in the semi-arid and arid region तो यह basically सूखे deserty area में यह पाई जा रही होती है these are rich in calcium carbonate क्योंकि calcium rich soil होगी बाती ही कर लिया हम लो और यहाँ पर low soil organic matter पाया जा रहा होता है clear हो गया बाकि अगर बात करें पीडालफर के बारे में तो these are composed of aluminium and iron hydroxide ठीक है तो aluminium के होगे और aluminium iron के oxides रहेंगे it is a subdivision of the zonal soil order comprising a large group of soil in which sesquia oxide increase अब sesquia oxide क्या होती है अभी हम लोगोंने बात कि आता कि ALOH whole thrice इसको हम लोग बोलते है sesquia oxide बनेगा कैसे aluminium का माल लेते है carbonate है this is basically AL2CO3 जब यह water के साथ में react करेगा इसको बोलते हैं हम लोग hydrogenization जब water के साथ में react करेगा तो ALOH whole thrice बना दे रहा होता और ultimately H2CO3 यह carbonic acid बना देता है और इस तरीके से हमें यहाँ पर sesquia oxide बनते हुए दिखनी शुरू हो जा रही होती है clear होगे क्या चीज़ है तो in which sesquia oxide increase relative to silica during soil formation usually occurring humid area humid क्यों क्योंकि water area मिलेगा तभी न यहाँ पर आपकी sesquia oxide मिलेगी तो बस water के availability या फिर कह लीज़े rainfall होना चाहिए और rainfall कब होगा जब humid area बना रहेगा clear हो गया अब जड़ा देखते हैं हम लोग इस humid area के कारण से होगा क्या कि इस इलाके में leaching होनी शुरू हो जाएगी leaching होने का मतलब जो भी minerals है basically वो नीचे आना शुरू हो जाएगी the removal of material from geological or soil horizon is called as leaching या फिर इसे को बोलते हैं हम लोग illuviation basically दो तरीके का होता है जिसको अभी हम लोगों ने देखा एक है illuviation और दूसरी है illuviation illuviation में हम लोगों ने बात किया जहाँ पर horizon A से material नीचे चले गाता है horizon B पर चला आता है it is transport of soil material from upper layer of soil to the lower level by downward precipitation of water illuviation क्या चीज़ होती है जहाँ पर B से भी ये नीचे चली आएगी और ultimately rock strata के पास में चली जा रही होती है इस तरीके के हम लोग leaching को बोलते है illuviation तो this is basically accumulation of material illuvial deposit in the lower level ठीक है इस तरीके को हम लोगों बोल देते है illuviation basically ये जाती है अपने C layer में या अधिक से अधिक D layer में चली जा रही होती है क्योंकि C layer के नीचे is just rock strata होती है और rock strata को तो कोई भी तोड़ नहीं सकता है तो this is the classification of the soil based on the US classification ठीक है आगे बात करें अगर हम लोग थोड़ा सा Indian side में आ जाते हैं तो Indian side में basically जो soil है उसको दो तरीके से divide किया गया था एक किया गया था उर्वरा और दूसरे को उसर तो उर्वरा बोला जाता था जहां पर भी उर्वरा मतलब जो fertile land होती थी उसको बोला जाता है उर्वरा उर्वरक similarly उसर बोलते हैं जहां पर ये infertile soil हो जाती है जहां पर basically खेती नहीं हो पाती है तो इस तरीके से classification किया गया था लेकिन हमारे ICAR Indian Council of Agriculture Research जो कि एक Society Act में registered है और Ministry of Agriculture के अंतरगत आ रही होती है इसने classification किया soil को 8 categories में हलाकि 8 category में किया है मैंने यहां पर 9 category लिख रखी है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 क्योंकि यहां पर जो forest soil है और जो mountain soil होती है ये दोनों के दोनों मतलब एक ही soil के रूप में consider किया जा रहा होता है divide किया है हम लोगोंने देखेंगे क्या चीज़ है बाकि इसको जो division किया गया 8 categories में वो अलग-अलग तरीके Genesis मतलब किस तरीके से formation हो रही है color के basis पे, composition के basis पे location and soil of India इस तरीके से divide किया गया है one by one करके अगर discuss करें हम लोग सबसे पहले देखिए alluvial soil के बारे में discuss करते हैं इसमें लिखा नहीं हुआ है जो बोल रहा हो मैं आप लोग अपने notes में note down करिएगा अब देखिए alluvial soil का मतलब होता है जो river अपने साथ alluvium लेकर के आई रहती है हम लोगों ने देखा हुआ है river के कारण से जो land form बनी थी जिसको हम लोग बोलते थे fluvial land form इस fluvial land form में हम लोगों ने basically जो देखा था वो ये देखा था कि अपने upper reaches में river mountain से निकल के आ रही होती थी यहाँ पर जो soil बनती है basically वो soil बनती है mountain के ही particle तूटने के कारण जिसको हम लोगों ने बोला था भाभर ठीक है तो हम लोगों ने इसको बोला था भाभर फिर उसके बाद से river disappear हो जाती है और इस region को बोलते है हम लोग तराई region जहाँ पर river disappear हो जाती है basically यहाँ पर soil की एक layer आ करके जम जा रही होती है तो यहाँ पर भी एक soil की एक layer आ गई फिर उसके बाद से river वापस reappear होती है और अपने आज़ पास इस तरीके से levy's बना देती है यह जो levy's है basically यह क्या है new aluvium है इस new aluvium को हम लोग बोलते है bangar this is basically bangar ठीक है फिर उसके बाद से यही aluvium जब पुराना हो जाएगा तो इधर उदर चला जाएगा इधर उदर चला जाएगा और यह इधर उदर जो चली आती है यह वाली यहाँ पर यह वाली इसको हम लोग बोलते है खादर soil ठीक है this is basically खादर soil तो basically यह जितनी भी river हम लोगों ने देखा यपर कहें लीजे जितनी भी हम लोगों ने doil किसके कारणसे हुआ है इस सारा कुछ हुआ आ है river के कारणसे और यह जितनी भी soil हम लोग negro देखा है इस सारी कि सारे soil को बोलते है aluvial soil clear हो गया तो ये होती है जो रिवर के कारण से हो रही होती है तो जहां जहां रिवर होगी वहां वहां हमें अलूवियल स्वाइल देखने को मिलेगी जैसे गंगा यमुना हो गया तो गंगा यमुना में देखने को मिलेगा ब्रमपुत्रा में देखने को मिलेगा नर्मदा में देखने को मिलेगा तापी में देखने को मिलेगा महानदी में देखने को मिलेगा गुदावरी में देखने को मिलेगा नर्मदा में देखने को मिलेगा इसके अलावा कावेडी में देखने को मिलेगा पिननार में देखने को मिलेगा तो बहुत सारी river है कृष्णा गुदावरी बहुत सारी rivers है जहां पर हमें इस तरीके की soil देखने को मिलेगी तो इस तरीके से हम लो बोल सकते हैं कि जो alluvial soil है ये basically all India distributed है clear हो गया कहां पर कैसे मिल रही होती है कौन सी स्वाइल क्या होगी आगे बढ़े हैं अगर हम लोग तो हम लोग जड़ा देखते हैं अब ब्लैक स्वाइल के बारे में इसको मैं एरेस कर देता हूँ ताकि क्लैरिटी देखेगी अच्छा पूरा एकली कर रहेते हैं अब इसके पास हमारी दूसरी स्वाइल आती है जिसको हम लोग बोलते हैं ब्लैक स्वाइल ब्लैक स्वाइल का मतलब ये होता है जो ब्लैक कलर की होती है और ब्लैक कलर क्यों हुआ है इसको हम लोग रेह भी बोल रहे होते हैं यह बनती है लावा फॉर्मेशन के कारण से अब यह लावा फॉर्मेशन क्यों हुआ है लावा फॉर्मेशन हुआ है because of volcanic eruption इस volcanic eruption के कारण से हमें लावा मिल रहा होता और लावा के कारण से ultimately हमारी black soil develop हो रही होती है इस black soil के बारे में अगर बात करें तो देखिए यहां पर क्या होगा जो भी लावा लावा अगर निकल क्या है सीधी सी बात है या तो granite का बना होगा या तो endecite का बना होगा या फिर यह basalt का बना होगा तीनों में से कोई ना कोई एक चीज होगी योगी granite के होने के chances थोड़े से कम होते हैं लेकिन हाँ अगर sheet format में है sheet format में तो 100% surety के साथ में या तो वो endecite है उसके भी chances कम है basalt के होने के सबसे ज़्यादा chances होते हैं और soil बनी है तो सीधी सी बात है sheet volcano type का ही बना होगा sheet ila का ही बना होगा और sheet का 100% surety के साथ आप बोल सकते हैं दी ज़्यादा basaltic material basaltic material जो पाए जा रहे होते हैं महरास्ट में कुछ हद तक करनाटक में आंदरपरदेश में और गुजरात के area's में पाए जा रहे होते हैं क्यों पाए जा रहे हैं अलरड़ी हम लोगों ने देख रखा है अपने plate tiktonic के दोरान में इंडियन plate जब reunion island से गुजर रही थी तो reunion island एक hot spot है और hot spot होने के कारण से ही यहाँ पर volcanic eruption देखने को मिला था और ultimately इन सारे इलाकों में sheet volcano देखने को मिल गई थी यह इलाका basic इलाका रहेगा क्योंकि यहाँ पर जो soil है वो basalt की कारण से बनी और basalt हमें basic nature का मिलता है और इस कारण से यहाँ पर जो भी soil formation होगी वो पूरी की पूरी basic soil होगी पहली चीज़ दूसरी चीज़ ज़रा देखिए यहाँ पर यह जो लावा होगा वो बहुत ज़्यादा आपस में clay nature का होगा clay मतलब कि यहाँ पर छोटी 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 पार्टिकल होंगे और यह छोटी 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 पार्टिकल होने की कारण से अगर मालीजे पानी इसमें अगर नीचे बहता भी है तो trap हो जाएगा इसमें क्यों trap हो जाएगा सीधी सी बात है अगर मालीजे बड़े बड़े अगर इलाके रहेंगे तो इसमें pores भी मतलब जो भी hole है वो बड़े बड़े होंगे तो पानी नीचे टहल करके चला जाएगा लेकिन अगर यह बहुत छोटे छोटे होंगे तो यह क्या होगा pores इसमें लगबग लगबग नहीं के बराबर होंगे यानि पानी जैसे ही आएगा पानी इकठा हो जाएगा यानि जो black soil होती है उसकी moisture के retention का retention काफी ज्यादा होता है लेकिन यह जड़ा ध्यान रखेगा हम लोग जो बात कर रहा है volume wise बात किये है moisture retention volume wise काफी ज्यादा होगा लेकिन time के साथ सबसे कम होगा क्यों कम होगा क्योंकि देखिए इलाके पे water की जो availability है वो अपने top layer में है हमें पता है कि अगर rain आया है पानी कठा हुआ है तो साथ में insulation भी तो है यहाँ पर heat भी तो है और heat के कारण से इसका evaporation भी होना शुरू हो जाएगा पानी यहाँ से evaporate वाशपी करण भी होना शुरू हो जाएगा और इस WashP करण के कारण से बहुत ही कम टाइम में इस soil में जितनी भी moisture है वो खतम हो जाएगी तो moisture retention बहुत ज्यादा है इस इस correct बट बहुत ही शौट टाइम के लिए होता है clear हो गया क्या चीज़ है Black soil का मतलब और किस तरीके से water retention हो रही है और क्या चीज़े हो रही है चलिए black soil कहां पाई जाएगी अलड़ी मैंने आप लोको इलाका बता दिया बिसिकली यह डिककन प्लेटू में मिल रही होती है तो बिसिकली यह डिककन क्या इलाका हो जाता है आगे अगर बात करें आगे हमारे पास आती है red and yellow soil इस अर बिसिकली एक तरीके से कह सकते हैं कि यह old alluvium है this is basically old alluvium old alluvium में अब देखिए दो तरीका हो सकता है mineral के composition के कारण से अब देखिए mineral के composition में हो सकता है कि यह iron rich हो और दूसरा हो सकता है कि iron rich नहीं होगी कोई दूसरा compound होगा aluminum होगा calcium होगा चाहे कुछ और होगा कुछ भी होगा या फिर कह सकते हैं कि यह non-ferrous है ठीक है अगर ferrous में आपने water दे दिया तो यह बनेगा Fe2O3 अगर यहाँ पर आप water दे देंगे तो यहाँ पर किसी ना किसी का hydroxide बन जाएगा मालत है calcium का ही hydroxide बना देते हैं यह जो Fe2O3 है यह red in color होगा क्योंकि यह basically क्या हो गया जंग हो गया, rust हो गया और यहाँ पर यह color white दिखेगा या फिर yellow देखने को मिलेगा इस तरीके से हमें दू तरीके की soil देखने को मिल गई है अगर soil iron rich होगी तो हमें red color की देखने को मिलेगी और अगर non iron या फिर नॉन ferrous होगी तो यह yellow color की देखने को मिल जा रही होगी लेकिन एक बाद शूर है, यह है old aluvium जो की river के कारण से लाया गया था तो हमारे पास जो इंडिया है, इंडिया में सबसे ज़्यादा second number पे हमें सबसे आदा red and yellow soil ही देखने को मिल रही होती है अगर इस iron rich वाले के बारे में बात करें तो हमें पता है iron सबसे ज़्यादा कहा मिलता है, छोटा नागपूर प्लेटू के यलो स्वाइल और जो फेरस वाली है, यह बन जाएगी आपकी red स्वाइल, दोनों में clarity आगई, दोनों में क्या अंतर है, क्या चीज़ है, चलिए खहर आगे बात करें, तो next होती है हमारी letter right स्वाइल, तो red and yellow स्वाइल का भी आपको difference समझ में आ गया है, इलाका समझ में आ गया है, कहाँ पर होगा, बता सकते हैं आपके आंदरप्रदेश का वालाका, तेलंगाना का इलाका, चतिज़गर, उडिशा, वेस्ट बेंगॉल, यह इलाके भी काफी हत्तक red and yellow स्वाइल से मिल रहे होंगे, यहाँ ठीक है, नेक्स आती है हमारी letterite soil, letterite का मतलब होता है later, और letter का मतलब होता है eat या फिर जिसको हम लोग बोलते हैं, English में brick, यह basically eat है, होता क्या है, यहाँ पर कि इस इलाके में इतना ज़्यादा rainfall हो जाती है, कि इस rainfall के कारण से leaching बहुत ज़्यादा हो जाती है, इस leaching के कारण से जितने भी minerals होते हैं, वो चले जाते हैं अपने rock strata में, जिसको हम लोग बोल सकते हैं, कि illuvium वाला illuvium हो गया है, ठीक है, अब यहाँ पर माल लेते हैं, यह soil horizon है, यहाँ पर माल लेते हैं कि उपर में humus है, और नीचे का layer A हो गया, layer B हो गया, layer C हो गया, और यह rock strata वाली layer D हो जा रही होती है, ठीक है, यहाँ से जो mineral से वो leach करके down चले गए, सबसे नीचे चले गए है, यहाँ पर leach होने के कारण से अब होता क्या है, कि उपर का जो surface होता, वो काफी आदा पथरीला दिखना शुरू हो जा रहा होता है, जिसको कि हम लोग later या later right soil बोल रहे होते हैं, कहाँ पर पाई जाएगी यह soil, यह soil पाई जाएगी, basically उन इलाकों में जहाँ पर rainfall बहुत ज्यादा होते हैं, होते कहाँ पर हैं, western घाट में सबसे आदा होते हैं, इसके अलावा आपको गारोखासी जीयंतिया रिजियन में भी देखने को मिल जाएगा, गारोखासी जीयंतिया, मौसिन रामचिरा पूजी, इस हिलाके इरिट स्वाइल के बारे में सिंपल सी बात है ये एक डिजर्ट स्वाइल है डिजर्ट स्वाइल क्योंकि यहाँ पर क्या है पानी की अवेलिबिल्टी नहीं हो पाती है वाटर की अवेलिबिल्टी जब नहीं हो पाती है तो यहाँ पर होता क्या है कि जो भी स्वाइल के पैर बाश ज़्यादा पाया जाता है लेकिन यहाँ पर कोई भी vegetation नहीं ओपाती है और vegetation नहीं पाने के कारण से लगातार यह जो region होते हैं वो लगातार water deficient बनते जा रहे होते हैं और water deficient होने के कारण से यह जो soil होते हैं जिनको आफ लोग Arid soil भी यहीं पर पाई जाएगी Next soil आती है हमारी जो saline soil होती है Saline soil देखिए दो तरीके की होती है एक soil होती है जहाँ पर पानी अवेलेबल नहीं है या फिर कह लिजए कि जहाँ पर water के availability कुछ खास नहीं है तो arid इलाके के चारों और में आपको क्या मिल जाएगी Saline soil क्योंकि यहाँ पर salty area है जैसे गुजरात का area हो गया या फिर लूनी रिवर के आसपास का जो भी रिवर है सांबार हो गया, डिगना हो गया, डिडवाना हो गया इस इलाके में भी basically saline soil मिल जाएगी clear, दूसरा तरीका होता है जहाँ पर high irrigation की कारण से saline soil मिल रही हो जैसे पंजाब हरिहाना का region हो गया यहाँ पर भी saline soil मिल जाती है लेकिन ये soil basically over irrigation के कारण से डबल अप होई है clear हो गया mountain soil को मैं जरा रोक रहा हूँ और हम जरा देखते हैं पहले pete soil के बारे में pete soil का मतलब होता है वो soil जो मार्शी एरिया में पाई जा रही होती है मार्शी एरिया का मतलब जैसे wetland का इलाका हो गया floodplain का इलाका हो गया ये सब basically pete soil है क्योंकि यहां पर pete डवलप हो जाते है pete का मतलब again यहां पर moisture काफी ज्यादा होती है और इलाके में कह लीजे कि rainfall या water logging बहुत ज्यादा होती है मतलब पानी से हमेशा ये ढखा रहते है तो ये basically हो जाते है water logging कहां पर पाए जाएगा ये पाए जाएगा जो भी west bengal का इलाका है या उडिसा का इलाका है तो basically चिलका लेक के आसपास का इलाका हो गया या फिर आपको सुंदर बन के delta के आसपास का region हो गया यहां पर आपको basically pete soil देखने को मिल जाएगी या फिर गोदावरी जहां पर अपना delta बना रही है कावेरी अपना जहां पर delta बना रही है पिननार बना रही है महानदी delta बना रही है तो यह सारे के सारे जो delta है basically वो pete soil ही तो है क्योंकि इलाका अपना पूरा का पूरा water से हमेशा दबा रहेगा हमेशा wetland इलाका बना रहेगा clear हो गया इसके बाद हमारी आती है forest soil या फिर mountain soil कुछ खास नहीं है यहाँ पर mountain soil में क्या है कि जो mountain इलाका है वही से यह टूट टाट करके वही पर जमना शुरू हो जाती है rainfall होती है temperature difference होता और ultimately soil formation हो जा रही होती है humus काफी ज़्यादा होता है इक तरीके का temperate area बना है और temperate area में bacterial activity काफी ज़्यादा होती है तो temperate area में bacterial activity हो गई bacterial activity के कारण से यहाँ पर soil development हो जाती है लेकिन इस इलाके में ज़्यादा vegetation होती नहीं है क्योंकि इस soil basically undeveloped होती है developed नहीं होती है developed soil का मतलब इस तरीके से horizon जो है वो clear नहीं हुए रहते हैं क्योंकि अभी soil की development चल रही है तो यह हम लोग ने basically ICAR के classification को देखा कि किस तरीके से classification की गई है कहां distribution है क्या कुछ है अब यहाँ पर एक table मैंने include किया हुआ है जहाँ पर basically NPK, humus और acidic base इन सारे का सारा detailed discussion किया गया है तो this is basically the chemical composition and this is phosphorus P and this is K, potassium यहाँ पर humus आ गया और उसके बाद से acidic और basic nature आ गई है one by one करके discuss तो जरूर करेंगे पहले ज़रा concept discuss कर लेते हैं और start करते हैं सबसे आसान वाली चीज़ से that is acidity और basic यहाँ पर देखें different soil हैं यहाँ पर लिखी गई है अलग-अलग soil है जो कि अलग-अलग area में पाई जा रही होती है जिसको अलड़ी हम लोगों ने discuss करके रखा हुआ है देखें जो soil humid area में पाई जाएगी वो soil acidic nature की होगी जैसे humid area में क्या इलुवियल पाई जाती है बारिश होती है की नहीं होती है बिल्कुल होती है कोई दिकत नहीं है black soil में यहाँ पर बारिश नहीं डिककन का इलाखा है कहां होती है drought prune region है तो यह drought area है यहाँ पर basically acidic होनी नहीं चाहिए फिर एडे अनुजर स्वाइल यहाँ पर भी जो होती है humid होती है बारिश हो रही होती है forest soil में यहाँ पर भी humid होती है बारिश हो रही होती है PT soil में यह तो पुरा-पुरा पानी साही दबाई होगा है laterite में यहाँ पर भी humid है बारिश हो रही होती है arid soil नहीं भाई, drought बना हुआ था, यहाँ पर soil नहीं होनी चाहिए, mountain soil, again यह humid होती है, तो आप देखें, जितने भी मैंने humid लिखी है, वो सारे के सारे acidic हैं, देख सकते हैं, और जितने भी दूसरे हैं, या फिर कहले जितने भी soil, drought area के हैं, वो सारे के सारे basic हो जाते हैं, तो आ आला कि जो black soil है, यह basic होने के पीछे reason इसका यह है, कि यहाँ पर basically lava formation से बना है, या फिर कह लिजिए, कि यह जो है, basaltic soil से बना हुआ है, तो इस कारण से basically basic nature का हो गया है, this is clear, okay, now coming to the humus part, humus में क्या होता है, कि वो इलाके जहां पर soil relatively थोड़ी सी develop होती है, थोड़ा सा humid region होता है, तो वहाँ पर हमें इस तरीकी की चीज़ें मिल जा रही होती है, जैसे, eluvial soil में क्या है, कि new soil है, इसलिए humus है, क्योंकि again temperate activity, temperate nature बना हुआ है, climate का, इस कारण से हमें humus मिल रही होती है, black soil में देखेंगे, इलाका tough है, tropical है, इसलिए low humus है, similarly red and yellow soil में भी tropical है, low ब बना होता है, mountains soil में भी temperate बना होता है, तो इस कारण से हमें रिच हो रही होती है, PT soil में भी देखेंगे, तो ईलाका जो होता है, वो temperate टाइप का ही बना होता है, इस कारण से rich हो रही होती है, लेकिन जो latter right soil है, यहाँ पर heavy rainfall होने की kारण से हमें रिच हमें from rich हमें को बिल रही होती है और वही अगर एरिट्स वाइल के बारे में बात करें डिजर्टी इलाका है टेंपरेचर हाई होता है इसलिए लो एक्टिविटी या लो हुमस देखने को मिल रही होगी तो बिसेकली जो टेंपरेचर डिफरेंस हो रही होती है उस टेंपरेचर डिफरेंस के जाएगी बाकि जो इलाके रहेंगे वहाँ पर रिच नहीं पाई जाएगी इस जस्ट अ कंसेट देखिए और कोई बात नहीं है यहाँ पर हो सकता है वैरी करें यह केवल और केवल आपको याद रखने के लिए एक कंसेट दे दिया गया है जहां पर आप इस तरीके से classification जब आप करेंगे तो आपको एक clarity रहेगी थोड़ी सी याद रहेगी चीजे तो यहां पर जब आप देखेंगे तो black soil यह आपको इलाका जो होता है tropical है red and yellow soil tropical इलाका है नहीं मिलेगा similarly आपको airy soil में भी गर्मी बहुत ज़ादा इस वज़े से नहीं मिल रही होगी ठीक है now coming to the NPK nitrogen में क्या होता है कि जो soil जहां पर water की availability बहुत ज़्यादा होती है वहां पर हम लोगों के nitrogen leguminous plant बहुत ज़्यादा पाए जा रहे होते हैं जैसे जलकुम भी बगर हो गई या फिर जितने भी आपके mangroove इलाके होते हैं they are basically nitrogen rich vegetation और ये कहां पर मिलेगी जहां पर पानी से दबा हुआ इलाका रहेगा कहां पर रहेगा इलाका दबा हुआ मार्शी एरिया में जैसे PT इलाका यहां पर हमें normal से थोड़ी सी ज़ादा या फिर nitrogen जो होती है इस तरीके से ज़्यादा देखने को मिलेगी बाकी इसके अलावा कहीं और अगर बात करें तो mountain के इलाके में और forest के इलाके में यहां पर हाई होगा forest के इलाके में basically हमें एक normal condition देखने को मिल जा रही होती है क्योंकि again यहां पर भी leguminous crop या फिर हमेशा बारिश पाई जा रही होती है तो इस वज़े से यहां पर भी nitrogen हमें थोड़ी relatively जादा मिल जा रही होगी तो clear होगे है क्या चीज़ है यहां पर basically आप याद रखेंगे कि जहां पर भी wetland इलाका रहेगा उस wetland इलाके में हमें nitrogen जादा मिल रही होगी clear हो गया now coming to the phosphorus and potash देखे phosphorus और potash यह दोनों के दोनों आती है कहां से यह दोनों के दोनों आती है mountain region से तो जो इलाका mountain के पास में होगा 100% sure है कि वहाँ पे phosphorus और potash 100% surety के साथ में वहाँ पर ज्यादा पाई ही जाएगी लेकिन case यहाँ पर यह है कि बहुत सारे external agent जैसे river हो गया या फिर wind हो गया glacier हो गया groundwater हो गया यह भी ऐसे regions होते हैं जो लगातार इस phosphate और potash को अपने साथ में carry करके ले करके आते है जिसके कारण से जो composition है वो change होती रहती है तो इस composition को change किया जा सकता है लेकिन जो parent इलाका होगा तो 100% sure है कि वहाँ पर ज्यादा होगी जैसे eluvial soil है eluvial soil हमें पता है कि mountain से उतर के ही आ रही होती है तो यहाँ पर phosphorus और potash ज़्यादा पाया ही जाएगा या कहली जो normal तो पाया ही जाएगा अगर बात करें हम लोग अपने letter right के इलाके में तो यह western घाट से उतर रही होती है तो यहाँ पर भी हमें normal ही देखने को मिलेगा this is low हलाकी लेकिन ठीक है यहाँ पर आप normal तरीके से भी याद कर सकते हैं area soil के बारे में बात करें तो यह तो इलाका ही पूरा का पूरा जो है वो किवल और किवल parent rock से आया है तो यहाँ पर potash और phosphorus ही किवल देखने को मिलेगा mountain इलाके में भी हमें यही same condition देखने को मिल रही होगे लेकिन pt soil में अगर आ जाए यहाँ पर देखे किसी परकार से पूरा का पूरा इलाका क्या है wetland का इलाका है ना तो कहीं से mountain ना तो कुछ है तो इलाका क्या है दोनों low हो जाएगा दोनों इस तरीके से चीज़ें हो जा रही होंगी red and yellow soil में क्या होता है कि यहाँ पर भी आपको mountain इलाका मिल जा रहा होता है play to region और play to region तो सीधी सी बात है phosphorus और potash मिल जा रही होती है तो इस तरीके से आप normal condition लेकर चल सकते हैं similarly black soil में भी बात करें तो यहाँ पर भी आपको normal condition देखने को मिल जाती है क्योंकि यहाँ पर भी हमें phosphorus पोटाज यह दोनों के दोनों volcanic eruption के कारण से मिल जा रहे होते हैं तो हाला कि phosphorus और potash यह उतना ज़्यादा important नहीं है लेकिन आपको एक idea होना चाहिए कि यह कैसे develop हो रही होती है तो हम लोगोंने बात भी कर लिया कैसे develop हो रही है humus के बारे में मैंने आप लोग को बताई दिया कि basically temperature एक normal temperature होना चाहिए temperature temperature होना चाहिए जिसके कारण से human activity हो रही हो acidic basic के बारे में मैंने आपको बताया ही rainfall activity humidity humid अगर माली ये climate है तो acid होगा otherwise वो basic हो जाएगा actual में acid और basic जो acidic और basic है ये basically leaching पर depend करता है अगर leaching हो जाएगी तो जितना भी उपर के surfaces हैं वो निकल करके नीचे चले आएगे और ultimately hydrogen iron surface पर बच जा रही होती है जिसके कारण से इलाका acid हो जाता और यही कारण है कि humid area में acidic soil हमें देखने को मिल रही होती है तो एक trick आपको पता चल गया जरूरी नहीं है कि आपको chemistry आती ही हो इस वज़े से मैंने आपको trick type का बता दिया कि हाँ ठीक है जहाँ पर humid इलाका होगा acid हो जाएगी जहाँ humid नहीं होगा वो basic हो जाएगी humus पता ही चल गया phosphorus पता ही चल गया nitrogen जहाँ पर leguminous crop होगी यानि wetland इलाका होगा तो वहाँ पर हमें इस तरीकी की चीज़े मिल जाएंगी तो clear हो गया क्या चीज़ है detail में discussion किया आप कोई doubt आपको नहीं होना चाहिए चीज़े आपको असानी से याद हो गई होगी अब लोगो ज़रा देख लेते हैं कहां कहां पर कौन कौन सी soil है जैसे सबसे पहले अगर बात करें alluvial soil के बारे में तो alluvial soil देखिए जहां जहां पर भी river होगी तो जैसे गंगा river निकलती है तो गंगा river इस तरीके से यहां पर मिल रही है तो यहां पर हमें alluvial soil देखने को मिलेगी इसी तरीके से यमुना निकल रही होती है यह यमुना की soil हो गई similarly महानदी निकल रही होती है ऐसे हो गई नर्मदा रिवर निकल रही थी ऐसे हो गई माही दो बार कट करती है ऐसे हो गई तापी हो गई इधर हो गई गोदावरी इस तरीके से distributed होती है यहाँ हो गई कृष्णा रिवर इस तरीके से यहाँ पर distributed है तो यहाँ पर हो गई है साबरमती अगर भी बना सकते हैं यहां पर साबरमती रिवर हो गई ठीक है अब जड़ा कलर चेंज करते हैं ताकि दूसरा कलर भी आ जाए नौ दा ब्लैक स्वाइल ब्लैक स्वाइल का इलाका है बेसिकली वो कौन सा इलाका है ब्लैक स्वाइल का इलाका यह है यह काम करते ह है इसको ले लेते हैं highlighter यहाँ पर हमें इस इलाके में हमें black soil देखने को मिल रही होती है महराश का region कुछ हत्ता गुजरात का region यहाँ पर aluvial soil कुछ-कुछ इलाके पाई जाएगी लेकिन most of the इलाके में पाई जाएगी black soil तो यह जो पाई जाएगी वो छोटा नागपुर प्लेटू यह इलाके में पाई जाएगी तो यह जो इलाका है basically वो पाई जाएगा red and yellow soil का ठीक है मतलब red soil का और yellow soil कैसी हो जाएगी yellow soil यहीं दिखा देते हैं जाएगी तो this is basically the red and yellow soil जो की इस तरीके से यहाँ पर distributed है बाकी अगर बात करें यहाँ पर भी हनाकि red and yellow soil यह भी red and yellow soil का ही रीजन है लेकिन बीच में actually होता क्या है बात करते हैं क्या चीज़ है बीच में actually एक जे बनता है यहाँ पर एक जे बनती है और यह जो जे है basically यह जे dessert होता है और dessert को जरह एक काम करते हैं black color से दिखा देते हैं यह जो इलाका है यह जो जे बनी हुई है यह पूरा का पूरा dessert ही है यहाँ पर यह saline हमें देखने को मिल रही होते है तो this is basically the saline soil here ठीक है यहाँ पर भी वही saline soil हमें देखने को मिल जाएगी ठीक है और इस saline soil जहाँ पर गुजरात region भी आ गया है इस align soil के beyond हमें arid soil देखने को मिल रही होती है तो arid soil हमें brown color में दिखा देते हैं तो यह हमें brown, where is brown चलिए यह ले ले लेते हैं तो यह basically वो soil है जो arid soil है बन गया arid soil, ठीक है चलिए अब हम लोग जो देख लेते हैं कि कौन सी soil हमारी letter right letter right color green से ले लेते हैं यह जो पूरा इलाका है यह आपको letter right देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर monsoonal activity होती है और इस तरीके से हमें soil यहाँ पर मिल जाएगी similarly monsoon norm चिनापूजी इस लाके में भी यही letter right इलाका मिल जाएगा बचा हुआ जो इलाका है आपके assembly का तो वो basically हो जा रहा होता है क्या again यहाँ पर ब्रमपुतरा river है तो इस तरीके से यहाँ पर river यहाँ पर जो soil है वो निकल के आ रही होती है next अगर बात करें तो अब हमारी आ जाती है mountain soil के बारे में mountain soil को दिखा लेते हैं green से तो यह पुरा का पुरा जो इलाका है mountain soil होता है यहाँ पर ठीक है in fact हुतराखंड में भी mountain soil है यहाँ पर सिक्किम में mountain soil है और यहाँ पर अव्लांचर प्रदेश में भी mountain soil ही हमें मिल रही होती है ठीक है यह इलाका पुरा का पुरा mountain soil है हम लोग ने एलुवियल स्वाइल देख लिया, ब्लैक स्वाइल देख लिया, डेड एलो हो गया, लेटराइट हो गया, एरिड हो गया, सैलाइन हो गया, माउंटेन हो गया, फॉरेस्ट हो गया, पीटी स्वाइल का मतलब यह होता है, जहां पर वेटलैंड हो रही है, वेटलै पेरू लेख हो गया, चिलका लेख हो गया, इन सारे इलाके में भी हमें PT स्वाइल देखने को मिल जा रही होती है, तो हम लोग ने बेसिकली एक distribution भी देख लिया, जितना भी area आपको white white color का दिख रहा है, वो basically alluvial स्वाइल है, ठीक है, तो ये पूरा इलाका हम लोग ने distribution भी मतलब होता है, जहां पर soil degrade करना शुरू कर दी है, कैसे करेगी degrade, देखते हैं, तो soil erosion is basically the loosening and displacement of top soil from the land due to action of agent like water and wind, ठीक है, अब wind उडा करके ले करके जा रही है, ये soil के पहले layer को ही, चाहे पानी जो होता है, पुरा-पुरा बहा ले जा रहा है, तो basically हो क्या रहा है, ये सारे के सारे soil erosion ही तो हो रहा है, तो soil erosion in nature, maybe slow process, जो की geological erosion हो सकता है, और fast process भी हो सकती है, जैसे human activity, overgrazing and deforestation, अगर बात करें, soil erosion के कौन-कौन से reasons हैं, तो reason में अगर anthropogenic या फिर man-made reason बोल सकते हैं, anthropogenic के बारे में अगर पहले बात करें, तो यहाँ पर क्या होता है, urbanization हो गया, जहाँ पर soil erosion हो जाती है, deforestation हो गया, forest को cutting कर दियाती है, shifting cultivation हो गया, ये soil erosion हो जा रहा होता है, over irrigation हो गया, soil irrigation का type हो जा रहा होता है, similarly, यहाँ पर अगर हम लोग और mechanization करते हैं, या फिर animals के बारे में अगर बात करें, तो animals भी जो है, वो इस तरीकी की soil erosion करते हैं, कैसे, जिसे goat है, बकरी, यह क्या करती है, जब भी कोई plant या कोई भी घास खा रही होती है, तो उसको जड़ सही तो वो प्लक कर जाती है, तो प्लक करने के कारणस यह distribution मतलब क यह जो soil है, वो weak हो जाती है, और weak होने के कारणस से तूड जा रही होती है, अगर natural के बारे में बात करें, तो देखे, land slide हो गया, यह soil erosion का type होता है, rainfall हो गया, यह भी soil erosion का ही reason हो जाता है, soil में directly rainfall, rain की drop पढ़ती है, और ultimately उसको तोड देती है, similarly glacier हो गया, यह भी जो होता है, soil erosion का ही एक type हो जाता है, तो यह तरीके होते हैं, कुछ जिसकी कारण से हमें, यह सब तरीके मतलब soil erosion देखने को मिल रही होती है, तो withering, erosion, these are lead to degradation and degradation, in fact, बात करें अगर, तो erosion जो होती है, is a mobile process, जहाँ पर withering जो होती है, जबकि withering जो होती है, वो static process होती है, क्योंकि erosion में च चीज़े तोड़ना शुरू कर देते है, water में अगर बात करें, तो water rain drop के कारण से होती है, जो की natural reason हो गया, sheet erosion मतलब river जो है, माल लेते हैं, कि कोई ऐसी soil है, जैसे pt soil, pt नहीं, saline soil हो गई, या फिर sandy soil हो गई, इन सारे इलाकों में जब river आएगी, तो sheet erosion हो जाएगा, रिल और गली erosion हो सकता है, जैसे जो चंबल river कर रही होती है, दामोदर river भी कर रही होती है, in fact, महा नदी river भी रिल और गली erosion कर रही होती है, बागे landslide हो गया, coastal erosion हो गया, glacial erosion हो गया, यह कुछ भी और type हो जा रहे होते है, soil erosion के clear, अब हम लो जब देखें, कि आखिर में soil erosion हो होती है, जैसे it is a methodology to maintain soil fertility, prevent soil erosion, exhaustion and improve the degraded condition of the soil, इसमें बचाने के लिए कई तरेके होते हैं, जैसे जो over grazing की जा रही है, मतलब जो भी फसल को काटा जा रहा है, बकरी को खिलाया जा रहा है, वो सारी की सारी चीजें बेसिकली बचाई जा सकती है, शेक्टिम कल्टिवेशन के का affected the natural cover of land and given rise to excessive erosion, it should be regulated and controlled by educating, जो भी villagers है, उन लोगों को बता सकते हैं, बाकी इसके अलावा जो rainfall है, या फिर कह लीजिए कि rainfall के कारण से परवती वर्षा जो mountainous rainfall होती है, उनके कारण से जो sheet erosion हो जा रही है, मतलब कि पुरी की पुरी soil की एक layer उड़ जा रही है, उसको हम लोग बचा सकते हैं, कैसे contour bonding करके, contour bonding का मतलब हो गया, सीड़ी नुमा खेत, इसे क्या होती है, कि river इस तरीके से उतरी, इस तरीके से उतरी, इस तरीके से उतरी, तो यहाँ पानी जो है, वो एक high velocity के साथ नहीं आने पाता है, जिसके कारण से हम लोग, जो river में, मतलब कि जो water, soil क एक layer उला सकता था, उसको हम लोग ने prevent कर दिया, इसके अलावा contour terracing कर सकते हैं, वही सीड़ी नुमा खेती, फिर उसके बार regulated forestry, controlled grazing, cropping, mixed farming, crop rotation, यह सब कुछ अधर तरीके होते हैं, जिसके तरू हम लोग, soil erosion को रोख सकते हैं, इसके अलावा, eforestation करिए, नहने पेड रहे हैं, उनको रोखिये, हमें deforestation नहीं करना है, इसके अलावा, जो भी floods आते हैं, जो भी बार हाती है, उसको हम लोग डैम लगा करके रोख सकते हैं, और इस तरीके से जो भी soil erode हो रही है, उसको हम लोग बचा सकते हैं, इसके अलावा, जो भी ravines या bad land topography बन रही है, उ यह देखे हम लोगोंने पूरी के पूरी soil की discussion, soil के formation, soil के type, classification, soil erosion and soil conservation के बारे में हम लोगोंने काफी detail में चर्चा किया, अगर आपको कोई doubt होता है, तो आप इन sources का, इन media sources का use करके अपने doubt को पूछ सकते हैं, मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए, thank you so much